हेलो भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज हम पर बात करेंगे जो ECST10 BOLOGNA का आज के दिन का तीसरा मुकाबला होगा जो खेला जाएगा बोलोगना वर्सेस पडोवा सीसी के बीच में। दोनों ही न्यू टीम्स हैं ये, जिनका पहला मैच होगा, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये मैच होगा और काफ़ी अच्छा मैच है। बस आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देखनी है, उसके बाद में आपको सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हो और अगर आपने अब तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो भाई आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि देखो वहीं पर ना आपको इनका ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर मिलेगा जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वहीं पर आपको फाइनल टीम मिलेगी और जिन प्लेयर के स्टेट्स यहाँ पर नहीं है कोई एक आध प्लेयर का, तो वो, वो अगर खेलेंगे तो उनके भी स्टेट्स आपको वहीं पर मिलेंगे। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है अगर आप ये वाला टी टेन मैच खेल रहे हो। टेलीग्राम चैनल पे जुड़ने के दो तरीके हैं, एक तो जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा आप कमेंट सेक्शन में जाओगे इसी वीडियो के जहां पर आप कमेंट करते हो तो वहां पर भी जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा ना टॉप पर पिन किया हुआ, उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। बात कर लेंगे यहाँ पर मैच के बारे में, तो मैच चार बजे स्टार्ट होगा शाम को। मैच खेला जाएगा ओवल रस्टिगानो BOLOGNA इटली में। और ये जो विकेट है ना, अब तक तो देखो फर्स्ट इनिंग में अच्छा स्कोर बन रहा है लेकिन चेज नहीं हो रहा, ऐसा इसका सरफेस है, मतलब चेज करना डिफिकल्ट हुआ है अब तक। एवरेज स्कोर नब्बे से एक सौ दस है। अब तक यहाँ पर चार मैचेस हुए हैं और चारों के चारों मैंने आपको बता ही दिया बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने यहाँ पर जीते हैं। अब देखो पहले बात करेंगे बोलोगना की टीम की, तो देखो इनकी जो टीम है यहाँ से मोस्ट प्रोबेबली ओपन करेंगे मलिक सरफराज और बाबर गफ्फर। पहले बात करेंगे मलिक सरफराज की। अब देखो इसने ना चौदह टी टेन के मैच खेले अपने करियर में, जिसमें दो सौ चौहत्तर रन किए सत्ताईस के एवरेज से, तो मेरे हिसाब से अच्छा खासा रिकॉर्ड है। अगर ओपनिंग करता है कोई बंदा और ये विकेट कीपिंग भी कर सकता है तो आपको विकेट कीपिंग के भी पॉइंट देगा, प्लस ओपनिंग करेगा और अच्छा बैट्समैन है तो इंपॉर्टेंट बनता है। बाबर गफ्फर जो है right hand batting off spin bowler है, अगर ओपन करता है और कम से कम देखो ग्यारह मैच में इसने ग्यारह ओवर, मतलब एक ओवर तो कम से कम डालता ही है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। ग्यारह टी टेन में एक सौ उनासी रन, चौवालीस का एवरेज है बल्ले से और तीन विकेट भी इसके नाम है ग्यारह ओवर डाल के। बलविंदर सिंह टी टेन अब तक नहीं खेला, लेकिन टी ट्वेंटी में रिसेंटली, रिसेंटली मतलब दो हज़ार बाईस के अंदर इसने क्या किया है, अट्ठाईस चौंतीस सात जीरो जीरो अट्ठाईस, मतलब ठीक ठाक सा इसका रिकॉर्ड है, चाहो तो पिक कर लेना, वैसे जीएल का अच्छा पिक रहेगा। नंबर चार पर आएंगे मोहम्मद अदनान, जो कि आपको मिलेंगे बॉलिंग सेक्शन में, लेकिन ये ना बैटिंग भी करता है। आप देख लो चौदह टी टेन में इसके नाम एक सौ सत्तर रन है, सत्रह का एवरेज है और बारह विकेट है छब्बीस ओवर डाल के। चौदह मैच में छब्बीस ओवर मतलब पूरे दो ओवर हमेशा डालता है, पहली बात तो ये कंफर्म है। और नंबर चार पर अगर बैटिंग कर रहा है और अच्छा रिकॉर्ड है तो फिर मोहम्मद अदनान अच्छा खासा कैप्टन वाइस कैप्टन का पिक है। टी ट्वेंटी में रिसेंटली एक मैच खेला, उसमें नौ रन एक विकेट था।
उमर गुज्जर, ये भी बहुत शानदार ऑलराउंडर हैं। सात टी टेन में 155 रन, अड़तीस का एवरेज, पाँच विकेट है, बारह ओवर डाल के। बैटिंग भी शानदार है और बॉलिंग भी अपने दो ओवर डालता है, तो मेरे हिसाब से ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहेगा। फिर आएंगे यहाँ से फैज़ान नज़र। अब देखो इसने ना बारह टी टेन खेले हैं, उसमें सिर्फ पैंसठ रन है, मतलब उतना अच्छा बैटिंग नहीं की और विकेट दो हैं ग्यारह ओवर डाल के, मतलब ठीक ठाक सा रिकॉर्ड है। रिसेंटली एक टी ट्वेंटी के मैच में अड़तालीस रन किए, जीरो विकेट थे, लेकिन अभी मैं स्मॉल स्मॉल लीग की टीम में इसको नहीं रख रहा हूँ। साहिर सलीम आठ टी टेन में तीन विकेट है, पाँच ओवर डाल के, आठ मैच में सिर्फ पाँच ओवर, मतलब बॉलिंग कम करवाएगा। आकाशदीप छः टी टेन में चार विकेट है, आठ ओवर डाल के, ये जरूर बॉलिंग थोड़ी बहुत तो करवाएगा। और टी ट्वेंटी में इसके नाम अभी जो रिसेंटली मैच हुआ उसमें भी दो विकेट थे। हरदीप सिंह ये टीम का एक इंपॉर्टेंट बॉलर है, सत्रह मैच में ग्यारह विकेट है, तेईस ओवर डाल के। और खैर अब्दुल के नाम भी बारह टी टेन में नौ विकेट है, पंद्रह ओवर डाल के। और रिसेंटली एक टी ट्वेंटी में चार मैच में तीन विकेट थे। और जसतिंदर सिंह के नाम पाँच टी टेन में दो विकेट है, सात ओवर डाल के। तो देखो इनकी टीम के पास ना बॉलिंग के काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है, लेकिन जो मेरे हिसाब से इनके मेन बॉलर है वो है देखो एक तो मोहम्मद अदनान है और यहाँ से उमर गुज्जर हैं। और नीचे यहाँ पर अगर मैं चलूँ तो मेन बॉलर की मैं बात करूँ तो हरदीप सिंह और खैर अब्दुल भी मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। और बाकी के जो ओवर हैं ये तीन चार बॉलर हैं वो उनमें से कोई डालेगा। तो अभी जो अपन स्मॉल लीग में प्लेयर पिक करेंगे वो रखेंगे मलिक सरफराज को, बाबर गफ्फर को, मोहम्मद अदनान को, उमर गुज्जर को। इनके अलावा नीचे से अपन रखेंगे हरदीप सिंह को। इनके अलावा आप यहाँ पर आकाशदीप और खैर अब्दुल में से भी किसी एक को पिक करके चल सकते हो। जो इनके बेंच पर प्लेयर हैं उनकी भी बात कर लेते हैं। अंकुश कुमार, इसने छः टी टेन के मैच में सत्रह रन किए, दो विकेट है, चार ओवर डाल के, बिल्कुल भी अच्छा रिकॉर्ड मेरे को नहीं लगा ये। और टी ट्वेंटी में भी रिसेंटली एक मैच में जीरो विकेट था। और हुजैफा मोहम्मद, देखो टी टेन तो अब तक नहीं खेला, लेकिन टी ट्वेंटी में रिसेंटली पाँच विकेट था एक मैच में और एक मैच में एक रन जीरो विकेट था। मोहम्मद इरफान ने भी अभी रिसेंटली एक टी ट्वेंटी मैच में जीरो रन किया था। डेनियल बाबर ने भी अभी जो रिसेंटली एक टी ट्वेंटी हुआ था उसमें नौ रन जीरो विकेट था। सूफियान अफजल सात टी टेन में did not bat है, मतलब सात टी टेन खेला है लेकिन एक भी मैच में इसकी बैटिंग नहीं आई है। जैन हसन के नाम टी ट्वेंटी में यहाँ पर अट्ठारह रन जीरो विकेट है। और अली अलाम के नाम एक टी ट्वेंटी के मैच में पंद्रह रन है। और तासीन मुस्तफ़ा के नाम एक टी ट्वेंटी के मैच में पचास रन है। बाकी के जो चार प्लेयर इनके रिकॉर्ड नहीं है। देखो आपके लिए बहुत मेहनत करके सारे स्टेट्स निकाले, तो उम्मीद करूंगा यार वीडियो को लाइक ज़रूर करोगे आप और चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि अपन वन लाख सब्सक्राइबर से ज़्यादा दूर नहीं है, तो आपका सपोर्ट वीडियो में ज़रूर चाहिए। अब बात करेंगे पडोवा सीसी की टीम की, तो यहाँ से ओपन करेंगे दमित कोशला और नुआन समीरा। देखो दमित कोशला जो है बहुत तगड़ा प्लेयर है भाई, left hand batting, slow left arm orthodox bowler है। आप रिकॉर्ड देख लो इसका, उनतीस टी टेन में इसके नाम दो सौ इक्यानवे रन हैं, सोलह का एवरेज है इसका बल्ले से और इक्कीस विकेट भी हैं तैंतीस ओवर डाल के।
और रिसेंट फॉर्म भी आप देख लो इसका 2022 का टी ट्वेंटी का 121 रन, एक विकेट, सत्तावन not out, सत्तावन not out, तीन विकेट, दो विकेट, बहुत ही बढ़िया फॉर्म से आ रहा है बंदा, बैटिंग बॉलिंग दोनों से मस्ट पिक है दमित कोशला और कैप्टनसी का प्रबल दावेदार। नुआन समीरा चौदह टी टेन में इसके नाम 209 रन और 12 विकेट है 28 ओवर डाल के, चौदह मैच में 28 ओवर मतलब कंफर्म दो ओवर डालता है और बैटिंग भी करता है। टी ट्वेंटी में रिसेंटली एक विकेट पैंतीस रन, इक्कीस दो विकेट, दो विकेट, मतलब बॉलिंग अभी भी करवा रहा है। और ओडीटी का आप देख लो चालीस तीन विकेट, बीस तीन विकेट, तो इसको तो भी नहीं छोड़ना अपन को। सलिंदा कोडिकरा आएंगे यहाँ पर, आठ टी टेन में एक सौ उनतालीस रन, सत्रह का एवरेज, एक विकेट है, पाँच ओवर डाल के, बॉलिंग तो बहुत कम करवाता है लेकिन बैटिंग करता है टॉप थ्री में। फिर आएंगे यहाँ से निसेरमल फर्नांडो जो कि एक अच्छे खासे पिक रहेंगे, आठ टी टेन में एक सौ छः रन, दो विकेट है, जबकि टी ट्वेंटी का रिसेंट फॉर्म इसका बॉलिंग से ज़्यादा अच्छा है, चार विकेट एक सौ उनतीस, अट्ठावन तीन विकेट, उनचास तीन विकेट और ओडीटी में दो विकेट तैंतालीस पाँच विकेट उनसठ। तो अगर ये विकेट कीपिंग नहीं करता है और नॉर्मल प्लेयर के रूप में खेलता है तो निसेरमल फर्नांडो अपन को बॉलिंग करता हुआ नज़र आ सकता है। फिर आएंगे ऐसे थरुका रोड्रिगो, आठ टी टेन में संतानवे रन है, थोड़ा नीचे बैटिंग करेगा। कूड़ा निसंका के नाम छः टी टेन में बाईस रन, दो विकेट है, पाँच ओवर डाल के, बॉलिंग थोड़ी कम मिलती है। रिसेंटली टी ट्वेंटी में दो विकेट है और ओडीटी में पचास और चार विकेट है, ठीक है। संपत फर्नांडो के नाम सात टी टेन में सिर्फ चार रन है और ओडीटी में इक्कीस रन थे इसके नाम। रमेश डिसिल्वा एक और टीम का इंपॉर्टेंट बॉलर, नौ टी टेन में आठ विकेट है, सत्रह ओवर डाल के, नौ मैच में सत्रह ओवर मतलब पूरे दो ओवर डालता है और अभी रिसेंटली एक टी ट्वेंटी में एक विकेट था। रंगा लियांगा वैसे इसको दिया है बैटिंग सेक्शन में, लेकिन जो इसका मेन काम मेरे को लगा रिकॉर्ड देख के वो बॉलिंग का है, दो विकेट, नौ एक विकेट, एक चार विकेट और जीरो विकेट। कुमार लकमल के नाम तेईस जीरो विकेट, अठारह zero wicket, zero wicket, zero wicket. और जलिया सुरंगा इसका सिर्फ एक ओडीडी मैच का रिकॉर्ड मिला है जिसमें इसने छः विकेट निकाले थे सिर्फ एक मैच में, जीएल का पिक रहेगा। अभी देखो अपन जिन्होंने टी टेन खेला है ना उन पर थोड़ा सा ज़्यादा भरोसा यहाँ पर दिखाएंगे, तो अपन यहाँ पर रखेंगे दमित कोशला, नुआन समीरा, यहाँ से निसेरमल फर्नांडो हैं और सलिंदा कोडिकरा को रख सकते हो आप, और नीचे से यहाँ पर अपन रमेश डिसिल्वा को रखेंगे और इन यहाँ से रंगा लियाना को आप रख सकते हो। बेंच पर जो प्लेयर हैं उनके भी बात कर लें तो यहाँ से पतिरागे सदसेव हैं, टी ट्वेंटी में रिसेंटली आठ रन है और अंडर फिफ्टीन के लिए जो इसने टी ट्वेंटी मैच खेले थे ना वहाँ पर बीस, छब्बीस, सतासी हैं, लेकिन ये अंडर फिफ्टीन का रिकॉर्ड है जो कि काफ़ी छोटे लेवल का रिकॉर्ड है। पिदुषा फर्नांडो के नाम टी ट्वेंटी में दो, पचास, तीस रन, एक विकेट, एक सौ दो हैं, जबकि ओडीडी में पचास और सौ हैं। अगर ये बंदा टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेगा तो एक गेम चेंजर प्लेयर अपने लिए साबित हो सकता है। प्रभात लक्षण के नाम पचास, सत्रह, एक विकेट, अड़तीस रिसेंटली रिकॉर्ड है। राधिका सुनैन छः टी टेन में दो रन है और शितुपा का मेरे पास कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, सिर्फ एक प्लेयर का रिकॉर्ड नहीं है। तो एनालिसिस वाला पार्ट जो है इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। आपके भाई ने पूरी मेहनत करके आपको सारे प्लेयर के स्टेट्स अच्छे से समझा दिए हैं। अगर देखो आपको मेहनत नजर आ रही हो वीडियो में तो लाइक कर देना यार, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहेंगी। तो देखो अभी के लिए मैंने डेमो टीम में किस किस को रखा है, तो विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने निशेरमल फर्नांडो और मलिक सरफराज दोनों को रखा है। बैटिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पर सलिंदा कोडिकरा, रंगा लियाना और यहाँ से गफर बाबर को रखा है। और ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने दमित कोशला, उमर गुज्जर और हरदीप सिंह को रखा है। और बॉलिंग सेक्शन से मैंने यहाँ पर मोहम्मद अदनान, रमेश डिसिल्वा और नुआन समीरा को रखा है। तो ये मेरे ग्यारह प्लेयर्स अभी के लिए यहाँ पर रहने वाले हैं। कैप्टन मेरे यहाँ पर दमित कोशला है, वाइस कैप्टन मोहम्मद अदनान है। लेकिन देखो ये फाइनल टीम नहीं है अभी, क्योंकि टॉस अपडेट आएगा उसके बाद में अपन को और भी ज़्यादा चीज़ें क्लियर होंगी। तो इस मैच की जो भी फाइनल टीम होगी, ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर होगा, सारी फाइनल इन्फॉर्मेशन होगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो टेलीग्राम चैनल से आपको ज़रूर ज्वाइन हो जाना है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में मिल जाएगा। तो thank you भाई, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.